डो ब्रधिर को आविव हैं ऑने को डुट मॉर्णी दोस्तों से आप उम्मीद करता हूं कि आ वह को अच्छे हूंगे स Casey मोस्त में तो अवर अपने काम में तो ने अपने गुरुदेव के साथ में हदगड़ा गाओं में हैं जो एक इतिहास का पन्ना यहां पर पड़ा हुआ है और उसे हम लोग आज हमारे सम्मानिय गुरुदेव के साथ में हम लोग उसका खोज करने आए हैं और इस इतिहास के पन्ने को हम पलटके हम आपको बहुत रहस्य आज बटाने वाले हैं दोस्तो ऊप्लाव करना दोस्तो हम पहुँच पहुच चुके हो जगा में जो सबसे पहले हम उतिहास का परदार खोलने जा रहे हैं ओहरे तालाव बटाए जाता है कि हमारे गुडियों के साथ सबसे पहला जो उनका मैं इतियास दिखा रहा हूँ कि पन्य่ं को में खोलता हूं तो आई हमारे सर के साथ उसकी भीसे में हम लोग बास्चीत करते हैं तो दोस्तों आप कर देख सकते हैं सामंदी एक तलाब दिख रहा है चयादे एं इसी तरह का 700 तलाब की बात हम लोग ने सुना है और हमारे आधाडिये सर से हम जानते ही कि वास्तों में यहां कुल कितना तलाब था और कुन लोग यहां पर आकर के रहते थे मैं जे आर्यादों और रिटायर सिक्षक हूं और यह निकट ग्राम टांगर गाउं में रहता हूं यह जो हदगड़ा है टांगर गाउं लगे लगाए है मने सीमा तो बिलकुल लगे हुआ है अब यहां अपना पुर्खा कई पीड़ी से रहते आ रहे हैं जिसके करण से हदगड़ा और हमारे टांगर गाउं की निवासी एक दूसरी से अच्छी तरह मिले जुले हैं और ए चावर्ध हो आज इसको बोलते हैं इसमें चावर्ध होते थे उस समय के लोग जो हैने इसलिए इसको चरद्वा तलाब जो हैना बोला जाता है इसी के किनारे महा लोगे रथा और नीटा अभी भी उपलब्द है इसी नीटा से यहां एक सीव मंदीर भी बना हुआ है मन बीगत वस जो है ना दो-चार साल पहिले जो है मिला था जो किये की थे आज का जो है बहुत बड़ा सबूद है उस समय के राजा लोग संभवत सोना चांदी में बहुत प्यार करते थे और और रखते भी थे और यह चरद्वा तलाब का जो है यह पस्चिम साइड में नि का इमारत रहता था क्योंकि दवा हुआ जो इटा है उसका सबूद है और वहां पर यहां तक की तलवार भी मिले थे उसका खुदाई करने पर मगर इसको खुदाई करने से सासन के द्वारा मना कर दिया गया इसलिए अभी भी पेंडिंग है उसी के मैंने दक्षिंड हुई थी तो इसके बगल में एक तलाव है कोट तलाव जिसको बोलते हैं ये दोनों तलाव का पानी कभी नहीं सुकता है कितनी गहराई है इसको हमारे इस्थानिय लोग भी नहीं जान पाते हैं और इसी के पानी से जो है हमारे हदगड़ा वाले किसान लोग जो है न वो ख खेती भी करते हैं जैसे कि अभी आप दीक देख रहे हैं इधान का फसल लगा हुआ है और किनारे किनारे और बाड़ी-वाड़ी प्याज वाज भी लगाते हैं और किसान बड़ा खुशाल रहते हैं इस तलाब से यदि इस तलाब को अगर सासन की ओर से इसका मरमत कर दिया ज और यह जो तलाव है जरद्वा तलाव और कोड तलाव इसका रगवा करीब 20 एकड़ का पलाट हो सकता है दोनों तलाव मिलाके और यहां का पानी कभी नहीं सुकता है बारहों महिने इसमें पानी रहता है जहां से सिचाई करकर किसान लोग जिससे के अभी आप लोग देख रहे हैं यहां कई ठो पम्प लगे हुए हैं जिससे खेती की जाती है तो ये सब जानकारी जो है बहुत पहले से जो है हम लोग जानते आ रहे हैं और इसको सासन को जो है आउगत कराय भी जा चुका है पहले पुरातत्व विभाग के अधिकारी भी आये थे उनके साथ मैं भी आया था और ये सब चीजों को उनको बताया भी और कुछ मूर्तियां भी मिली थी उसको ले भी गए तो इस तरह से एच्षेत्र में यहां तक की हीरा भी मिलता है और हीरा का भी ख़दान बताया जाता है और इस दरवान जो है ना यहां लोग बाहर से भी आते हैं हीरा के खोज में तो ये जानकारी वास्तों में यहाँ पर एक बहुत ही काहना चाहिए ख़जाना यहां मिल सकता है यह अपनी जानकारी में है तो दोस्तों इतिहास की स्पन्डे में हमने आप यह तलाब को दिखाए अब इतिहास के हम दूसरे पन्डे क्यों खोलने जा रहे हैं तो वीडियो में आप लगातार बने रहें दोस्तो वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है अब देखें इसी तालाब के चलते ही इधर आप देखेंगे पूरा हरा भरा है खेती लोग की हैं धान लगाए हैं लोग बहुती सुन्दर खूबसूरत कुछ साक्सवजि और उस महल की कुछ आउसेस यहां पर बचे हैं जिसे हम दिखाने जा रहे हैं और जिसके विशे में हमारे गुरुदेव आपको कुछ जानकारी भी देने जा रहे हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो हम इटा के साइज को हम आपको दिखा दे हैं आई हमारे आधरने गुरुद साल पिछला यहां पर कुछ राजा लोग निवास करते थे उनके द्वारा जो बनाय जाता था मकान हो गया रहा है उसका इटा यहां पर टुकड़े के रूप में पड़ा हुआ है जो उपलब्द है जिसको आपको दिखा रहे हैं इसी तरह का यहां बगल में पखना तलाब कह जाते हैं उसी के किनारे जो है ना सीव मंदीर का निर्मार भी इसी इटा से बनवाया गया है और यह शेत्र के लोग जिसको बहुत पहले से अपने अपने ले जा रहे थे इटा को मगर बाद में सासन ने इसको बंद कर दिये और अभी भी यहां बहुत कुछ रह से छिपा ह हुआ है यह जानकारी जो है ना मिलती है रही बगल में जो है ना सोना भी मिला था जो जग जाहिर है और एक क्या करते हैं तांबे का पीटी में रखा हुआ सोना मिला था जिसका काफी माने परचार परसार के वज़र से सभी लोग इसको जान चुके हैं यह छेत्र में सोना भी उपलब्द रहता था किसे पता चला कि वो समय के जो राजा लोग थे वो पूर्तगाली लोग ही यहां रहा करते थे और आज जो है ना खंडहर के रूप में उनका जो इमारत बना था वो हम यहां पर जो खड़े हैं यहां भी एक मकान या महल बना हुआ होगा जिसका कि यहां टुकुडे के रूप में इटा पड़ा हुआ है जिसका चाया चितर आपको दिखाया जा रहा है दोस्तों अब हम पहुँच चुके हैं इतिहास के तीसरे पन्ने को खोलने के लिए और इस तीसरे पन्ने को खोलने के लिए हमारे साथ है हमारे गुर्दियो और आपको बताएंगे यहां कि दो तालाबों के बारे में यहां खंधर नुबाई इसना अगर ऐसा लगता है कि यहां नहाने का घर था इस रहस्यों को हमारे सर आज खोल रहे हैं तो आईए हमारे सर से हम बात्चीत करते हैं उसर जर इस तलाब के रहस्य के बारे में दर्सकों को आप जानकारी दीजिए प्राप्त जानकारी के अनुसार ये दोनों जो तलाब हैं इसकी ये जानकारी मिली है हम छोटे-छोटे थे उस समय से जानकारी मिलती रही है कि ये जो हम लुग कोट तलाव और चरदुआ तलावे दोनों के बीच में हम लोग खड़े हैं और जहां खड़े हैं यहां पर लगता है प्राप्त जानकारी के अनुसार रानी लोगों के लिए यहां पर इस नानागार जो है बनाए गया था उस समय के राजाओं के द्वारा ताकि ये दोनों तलाब का उप्योग जो है रानी लोग कर सके और ये जो इधर दक्षिंड साइड में जो तलाब जो इस्थित है उसका नाम है चरद्धुआ ये चरद्धुआ का मतलब ये होता है चाउर्दुआ पहले ये चाउर को धोते थे इस तलाब में और खाना बनाते थे और ये बगल में जो उत्तर साइड में है इसका नाम है कोड तलाब इसमें जो है राजाओं का कोड धुलता था इसलिए इस तलाब का नाम जो है ना कोड तलाब पड़ा इसकी गहराई आज तक जो है यहां के लोगों को पता नहीं है यह दोनों तलाब की गहराई ना आज तक सासन के दोरा कोई इनका रमत हुआ है ना कुछ नहीं हुआ है पानी कभी सुकता नहीं है और इस तलाब का उपयोग जो है हमारे हदगड़ा निवासी या किसान लोग जो है न करते हैं विशेज कर चरद्वा तलाब का पानी का उपयोग जादा करते हैं उसके नीचे धान उगेर बोएं हैं और यह जो कोड तलाब है सड़क किनारे होने के नाते इसका सिचाई नहीं करते हैं लेकिन यह प्रसिद्ध है कि यह छेतर का सबसे बड़ा और गहरा तलाब कोड तलाब और चरद्वा तलाब और यहीं का इटा से लेकर जो बना है पकना तलाब की मेड़ पर सीव मंदीर जो यहीं के इटा से जो है बना हुआ है तो उस समय की जानकारी बहुत ही रोचक है और सासन जो है ना इस पर ध्यान यदि दे तो यहां के किसानों के लिए एक खुसाल इस्तिती आ सकती है क्योंकि इसमें पानी इतना धीक रहता है कि पानी की कमी जो है ना यहां के निवासियों के लिए नहीं होगी तो यह यहां इसी के उधर जो है ना मैं बता भी चुका हूँ पूरव साइड में मूर्तियां थी ये महवाज हाड पड़ा हुआ है उहीं पर अब पूरा तत्त तो ये ताओं ने बीगत वर्स आये थे मैं भी उनके साथ आया था और मैं उनको दिखाया अभी तो मूर्तियां नहीं है जो भी आए एक एक ठो लेते गए तो यहाँ एक एतिहासिक रहस्त छिपा हुआ है यदि अगर इसका दोहन करना चाहे या खोज करना चाहे सासन तो बहुत कुछ यहाँ पर मिल सकता है यहाँ तक कि इस खंडर में उस समय के राजा लोग जो उप्यों करते थे तलवार हो गे रहाए वो भी इस खंडर के लोगों को मिला है और अभी भी उपलब्ध है तो यही है कि इस तलाब या इस खंडर का विगास के लिए सासन इस पर ध्यान दे यह अपना निवेदन है दोस्तो एक और सबूत में आपको दिखाता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं इस इता है इस इता से यहां पर दिवाल बना गया है जिसमें लगवा किस इता कुव्यो किया गया है तो कि बाकी इता बंढ़ है यह दिखाई दे रहे दोस्तों इस पस्ट रूप से इता काफी बड़ा-बड़ा साइज कहए माँ आपको बतान तो सबसे पहले उन लोग यहाँ पानी का बेवस्था करते थे चोकि उनके साथ में जानवार काफी ज़्यादा हुआ करते थे उनको चराना, उनके लिए पानी सब जिसका बेवस्था देखते हैं भी उन लोग कहीं अड़ा बनाते थे तो यहाँ पर उन लोग ने, यहाँ के लोकल लोग जो बताते हैं वह साथ सो ताला भी हां खोड़ा गया था दोस्तों यहाँ भी देखें लोग कुछ चूला बनाई हुए हैं उसी इटा का यह भी टुकडा है तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं एक पत्थर को काट के यहां मूर्ती बनाये गया है जो उसी समय का है और हमारे भारती देवी जवताम से इसका ये मेल नहीं खाता है दोस्तों इसमें जो देवी जवता कुछ भी चीत्र बनाये हैं वो मेल नहीं खाता इसे आपको खोल की दिखाएं दोस्ते चोथे पन्ना हम आपको अगले वीडियों दिखाएंगे तब तक आप स्वस्त रहें मस्त रहें अपने काम में ब्यस्त रहें जै हिंड जै भारत